आने वाले समय में गिधवा परसदा की पहचान अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर होगी। हमर चिरई हमर चिनारी के अंतर्गत गिधवा परसदा में पक्षी महोत्सव का शुभारंभ हुआ। आदिकाल से मनुष्य एवं पक्षियों का सामंजस्य रहा है। वेदों में भी पक्षियों का चित्रण किया गया है। मनुष्य प्राचीन समय से पेड़ एवं पशु पक्षियों की पूजा करते आ रहे हैं। गिधवा परसदा की पहचान आने वाले समय में अंतर्राष्ट्रीय मानचित्र पर स्थापित होगी, जहां बड़ी संख्या में देशी एवं विदेशी पक्षी हर साल आते हैं। इस आशय के उद्गार प्रधान मुख्य वन संरक्षक एवं वन बल प्रमुख राकेश चतुर्वेदी ने रविवार को प्रदेश के वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग द्वारा हमर चिरई हमर चिनारी के अंतर्गत ग्राम गिधवा परसदा में तीन दिवसीय पक्षी महोत्सव की शुरुआत करते हुए व्यक्त की। चतुर्वेदी ने कहा कि सामान्यतः बारिश के बाद अक्टूबर एवं फरवरी के बीच गिधवा परसदा जलाशय में पक्षी अपना डेरा डालते हैं। यहाँ का परिवेश देशी एवं विदेशी पक्षियों को भाता है। इन जलाशयों में पक्षियों के लिए अच्छा भोजन मिलता है। आने वाले समय में कोशिश होगी कि दिसंबर 2021 माह के अंतर्गत में पक्षी महोत्सव का आयोजन प्रत्येक वर्ष किया जाएगा। चतुर्वेदी ने गिधवा परसदा नगदा के ग्रामीणों की सराहना की, जो पक्षियों के संरक्षण के लिए आगे जा रहे हैं। पीसीसीएफ चतुर्वेदी ने यह भी बताया कि आने वाले समय में दिसंबर माह में प्रदेश के सात स्थानों में इस तरह के आयोजन किए जाएंगे। उन्होंने यह भी बताया कि सलीम अली इंस्टीट्यूट के विशेषज्ञों से चर्चा कर विस्तृत परियोजना तैयार की जाएगी। राज्य जैव विविधता बोर्ड के सदस्य सचिव अरुण पांडे ने कहा कि गिधवा परसदा में आयोजित पक्षी महोत्सव अपने तरह का एक अलग कार्यक्रम है। पक्षियों के प्रति प्रेम एवं लगाव इस गांव में देखी जा सकती है। यह अपने आप में एक मिसाल है। भारत के केवलादेव नेशनल पार्क में भी पक्षियों का संरक्षण किया जा रहा है। गिधवा परसदा के ग्रामीणों की भावना पक्षियों के संरक्षण में मदद करेगी। उन्होंने आयोजन की सफलता के लिए अपनी शुभकामनाएं दी। वन विभाग के सचिव पेरम कुमार ने कहा कि वनों एवं वाइल्ड लाइफ का क्या योगदान है। गिधवा परसदा के ग्रामीण पक्षियों के संरक्षण की दिशा में बेहतर काम कर रहे हैं। गिधवा परसदा गांव के विकास के लिए जो भी योजना बनेगी उसे पूरा करने का प्रयास करेंगे। कलेक्टर बेमेतरा शिव अनंत तायल ने कहा कि पक्षियों के संरक्षण के लिए वन विभाग द्वारा यह बेहतर प्रयास किए जा रहे हैं। ग्रामीणों की सहभागिता पक्षियों के संरक्षण में महत्वपूर्ण भूमिका है। तीन दिवसीय पक्षी महोत्सव के आयोजन से Chhattisgarh एवं बाहर के सैलानी इसका लाभ उठाएंगे। हमारा प्रयास रहेगा कि शीत ऋतु में पक्षी महोत्सव हर वर्ष आयोजित हो। मुख्य वन संरक्षक संजीता गुप्ता ने कहा कि गिधवा परसदा में विगत 25 साल से विदेशी पक्षी आ रहे हैं। यूरोप, अफ्रीका महाद्वीप से भी हजारों मील समुद्र पार कर पक्षी आते हैं। इनको यहाँ संरक्षण मिलता है, उनको यहाँ खाना उपलब्ध होता है। गिधवा परसदा की पहचान देशी नहीं विदेश में भी होने लगी है। उन्होंने उदाहरण देते हुए कहा कि गरियाबंद महासमुद्र की सरहद पर ग्राम लचकेरा में भी बाहर से पक्षी आते हैं। ग्रामीण इसे नुकसान नहीं पहुंचाते। यदि कोई नुकसान पहुंचाता है तो ग्रामीणों ने एक हजार रूपए जुर्माना तय किया है। मुख्य वन संरक्षक दुर्ग वृत्त शालिनी रैना ने कहा कि दिसंबर से फरवरी के बीच गिधवा परसदा में देशी एवं विदेशी पक्षी बड़ी संख्या में आते हैं। यहाँ के जलाशय इन पक्षियों को रास आते हैं। तीन दिवसीय पक्षी महोत्सव प्रदेश का यह पहला आयोजन है। आज कार्यक्रम के दौरान एक नया नारा उभर कर आया, हमर चिरई हमर दुवारी, हम करबो एकर रखवारी। डीएफओ दुर्ग धर्मशील गणवीर ने तीन दिवसीय पक्षी महोत्सव के आयोजन पर प्रकाश डालते हुए कहा कि गिधवा परसदा के दो बड़े जलाशयों में देशी एवं विदेशी 150 प्रजाति के पक्षी आते हैं। अक्टूबर से फरवरी तक उनका निवास रहता है। उन्होंने पक्षियों के संरक्षण के लिए ग्रामीणों के सहभागिता की सराहना की। तीन दिवसीय महोत्सव के दौरान चित्रकला, फोटो प्रदर्शनी, रंगोली, पिन टैन, मैराथन का आयोजन एवं स्थानीय सांस्कृतिक कार्यक्रम होंगे। हमारा यह आयोजन प्रकृति से और नजदीक जुड़ने का प्रयास है। कार्यक्रम के दौरान ग्रामीणों ने दोनों हाथ उठाकर पक्षियों के संरक्षण के लिए सहमति जताई। यदि कोई ग्रामीण पक्षियों को हानि पहुंचाता है तो उन्हें आर्थिक रूप से दंडित किया जाएगा। प्रधान मुख्य वन संरक्षक एवं वन बल प्रमुख राकेश चतुर्वेदी एवं अतिथियों ने दीप प्रज्वलित कर कार्यक्रम का शुभारंभ किया। कार्यक्रम के दौरान पुलिस अधीक्षक दिव्यांग कुमार पटेल, अपर कलेक्टर संजय कुमार दीवान, एएसपी विमल कुमार बैस, एसडीओ वन बेमेतरा पुष्पलता, सरपंच ग्राम पंचायत गिधवा केशव साहू, सरपंच नगदा थान सिंह वर्मा, सरपंच परसदा राजेश साहू सहित ग्रामीण जन उपस्थित थे। INBCN NEWS के लिए Chhattisgarh बेमेतरा से विजय देश लहरी की रिपोर्ट।